सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन।
कैंसर एक बीमारी है जिसे जिसका नाम सुनकर डर लगता है, लेकिन कैंसर को हराया जा सकता है। और देश के नामी गिरामी डॉक्टर्स आज दिल्ली में इकट्ठे हुए ये संदेश देने के लिए। डॉक्टर सलूजा इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत MH One News में। अ, सर, कैंसर को हराया जा सकता है, ये बात क्या सत्य है?
बिल्कुल, कैंसर को हराया जा सकता है। और आप ये कहें कि कैंसर को एक लाइक अदर डिजीज़ लें, जैसे डायबिटीज है, शुगर है या हार्ट बीमारी है, वैसे ही कैंसर है, इसका इलाज संभव है और अर्ली स्टेज में तो बिल्कुल 90% पेशेंट को क्योर कर सकते हैं। तो cancer mean can can we can do this and we can cure and conquer the cancer, उसको ख़त्म कर सकते हैं, फिनिश कर सकते हैं अर्ली स्टेजेस में।
बोन मैरो ट्रांसप्लांट की अगर बात करें तो ये वो स्थिति है जब बहुत बाद में आती है। क्या इस स्थिति तक पहुंचने के बाद भी जीवन संभव है और लोग सर्वाइव कर रहे हैं?
आप ये देखिए, जो बोन मैरो ट्रांसप्लांट है उसमें कुछ तो डिजीज़ होती है जिसमें केवल बोन मैरो ट्रांसप्लांट से ही ठीक हुआ जा सकता है, जैसे कि थैलेसीमिया होगी या फिर एप्लास्टिक एनीमिया होगी। बट कुछ डिजीज़ होती है जिनका 80% क्योर बिना कैंसर के, बिना ट्रांसप्लांट के संभव हो जाता है। जैसे लिम्फोमा पेशेंट है, लिम्फोमा पेशेंट को जो आज लिम्फोमा ग्रुप की मीटिंग है तो 80% जो पेशेंट्स हैं वो ट्रीटमेंट से केवल दवाइयों से ठीक हो जाते हैं। जो 20% पेशेंट बचते हैं उनको हम ट्रांसप्लांट से ठीक कर लेते हैं, बोन मैरो ट्रांसप्लांट से।
बिल्कुल। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली से दूर भी लगातार काम हो रहा है। जयपुर की बात करें तो राजस्थान में आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लोग दूर दूर से आते हैं। तो क्या आपको लगता है कि देश की राजधानी दिल्ली में जो बड़े बड़े अस्पताल हैं वैसे अस्पताल दूसरे राज्यों में भी खुलने चाहिए?
बिल्कुल होना चाहिए। आप ये देखिए कि आज जो हमारे कैंसर के मरीज़ हैं वो करीबन अगर हम राजस्थान की बात करें तो हर साल 2-3 लाख मरीज़ कैंसर के होते हैं राजस्थान में हमारे पास, तो उनके लिए फैसिलिटीज़ हमारे पास बहुत कम है। अब दिल्ली में इतने हॉस्पिटल हो गए हैं तो फुल हॉस्पिटल, आप देखिए कोई भी हॉस्पिटल है फुल हॉस्पिटल है, बट वो जो पेशेंट है जो गाँवों के हैं, दूर दराज देश पेशेंट्स हैं, जब जिनके पास अप्रोच नहीं है, जो आ नहीं सकते, पुअर पेशेंट है, उनके लिए हर जगह पे ये फैसिलिटीज़ होनी चाहिए। जैसे अब हमने राजस्थान में जयपुर में डेवलप किया है cancer bone marrow transplant start हुए हैं, पूरी मेडिकल ऑन्कोलॉजी की और हेमेटोलॉजी की उनको फैसिलिटीज़ मिली हैं, तो अब उनके लिए ईजी हो गया, उनके लिए ट्रीटमेंट, उनका सर्वाइवल, वो सब ईजी हो गया। ऐसे होने चाहिए और हर जगह पे होने चाहिए कैंसर स्टेट्स।
सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए।
Thank you very much.
तो डॉक्टर जसूजा ने साफ साफ ये बात बताई कि राजस्थान में जिस तरह से वो काम कर रहे हैं और ये भी कहा कि अस्पताल जो है वो हर जगह खुलने चाहिए, लेकिन एक बात साफ साफ कही कि कैंसर को हराया जा सकता है, ये बात तय है। अर्ली स्टेज में अगर कैंसर का पता लगता है तो इसका इलाज पूरी तरह से संभव है और किसी भी मरीज़ को अगर कैंसर के बारे में मालूम चलता है तो किसी भी तरह का डर नहीं होना चाहिए, कैंसर को हराना संभव है। कैमरामैन आदित्य के साथ शरद अवस्थी, MH One News, दिल्ली।